दोस्तों आप सभी का सुवागत है हमारे एक और ने इंट्रेस्टिंग वीडियो पर तो जो आज का वीडियो होने वाले वो खास कर उन लोग के लिए खास होने वाला है जिनके पास शार्जी भी राम है और पांसो बाराम भी ग्राफिक कार्ड है और एक मिड रेंज वाला प तो देर की इस बात की विजिट करो एंड अपने गेम को इंस्टाल करो दूसरी बात कि अभी देखा आपने हमें इंस्टागराम हैं हमें ट्रेग्राम चैनल को जॉइन नहीं के तो भाई घर ख्या रहे हो जाके जॉइन कर लो भाई तो बीना टाइम वेस्ट किये चली आप इस गेम को बोल सकते हैं कि यह बैटल फिल्ट री का पुरा सीक्वेंस है जो कि 2011 को रिलीज किया गया था बैटल फिल्ट फॉर को रिलीज किया गया था ऑक्टूबर 2013 को आपकी प्लैटफॉर्म के लिए उपलब दे प्लेस्टेशन 4 एक्स बॉक्स और आपकी PC के तो बेसिकली इसका जो ग्राफिक्स कॉलिटी बहुत ही ऑसम है और यह पूरा मिशन यह पूरा कैम्पिंग का गेम है साथी साथी मल्टी प्लेयर भी दोस्तों तो अगर इस घम को अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप मेरे वेबसाइट पे जा सकते हैं वहां से इसे इ पर आपके पास 15 GB का स्पेस खाली होना चाहिए आपके PCI लैपटॉप पे तो भाई इतना सेस्टम रिक्वार्मेंट है इस गेम को आप स्मूधली खेल सकते हो एंड गेम का पूरा एक्स्पिनिस ले सकते हैं बढ़ते हैं हमारे सेकंड गेम के उपर तो कैस हमारा जो वीडियो गया में जिसे डेबलप और पब्लिश किया गए यूविशॉफ के द्वारा एंड को रिलीज किया गया तो 29 नॉमबर 2012 को और दोस्तों यह सभी प्लाटफॉर्म के लिए प्लेशेशन 3, Xbox और आपके PC के लिए हमारा मेन करेक्टर है उसका नाम जैसन रहता है और वो रूख आइलेंड जाता है अपने फिरंश यार्ट विकेशन मनाने अड़् यू रहता है उसको पाईलट लैसेस मिलने खुशी में वो पाटी बनाते रहता है तो होता क्या दोस्तों कि वो पाटी मनाते मनाते स्काइड़विंग करता है अड़् यूश्चाइडविंग यहां से निकलता है and then after यहां पर मेंन स्टॉरी स्टाट होता है यहां पर अप जेसन वास्क के जोबी बेस रहते है उसा इसेसाब से जेसन वन बाई वास्की जितने भी बेस रहते है उन सभी को यहां पर आपको पुरा ओपन वर्ल्ल का व्यू देखने को मिल जाता है और साथी सद कर जो ग्राफिक्स कॉलिटी भाई भॉक करता ही ओपी है और जो फार क्राई 3 का जो सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो भी कुछ ज्यादा नहीं है तो बेसिकली जो फार क्राई का जो मिनिम सुपारा में नीड है और दोस्तों प्रोसेसर की बात करें इंटल को टुडियो में राम से चल जाएगा स्पेस की बात करें तो मिनिमुम आपके पास 10gb के असपास पास पेस खाली होना चाहिए पीसिया लापटॉप पे तो अगर आपको इस गेम को इस्टॉल करना तो कू अपन वर्ड वीडियो गेम जिसे टेवलप एंड पब्लिश किया गया यूवी सॉफ्ट के द्वारा एंड बेसिकली इस गेम में आपको बिसिकला है कि आपको यहां पर देखने को मिल जाता है यहां पर आपको मिशन कंपलीट करने रहता है एंड जो हमारा गेम का जो मैप को स्तु सिकागव शहर में बाश है जैंकि पॉब्लिक जितने भी पॉब्लिक है वह एक दूसरे से कनेक्टेड है मतलब एक ओई से कनेक्टेड तो इस तो अस क्यूद से इस OS से कंट्रोल होता है and basically जो company रहती है वो इस जितने भी details रहती है वो दूसरे company को sell out कर देती है मतलब यहाँ पर दिखाया जा रहे है कि भाईया आपका जितना भी details है वो सभी private है but वो private नहीं है तो यहाँ पर हमारा protagonist रहता है उस Adam Prius रहता है वो highly highly इसके लिए great hat hacker रहता है कि शहर के किसी भी electronic device को वो hack कर सकता है तो basically अब यहाँ पर जो आपना mission start होता है तो यहाँ पर आपको missions को complete करना रहता है और साती साथ यहाँ पर पूरा open world view मिलता है जो गेम का graphics से उसका क्या कहना मतलब कुड़ता भाल के में नाचूँ ऐसा गेम का graphics से आप वीदर वीदर city को explore कर सकते हो घूम फिर सकते हो मतलब पूरा यार आपको open world city का यहाँ पर पूरा experience देखने को मिलने वाला है जो minimum system requirement है वह में बता दू राम की बात कर तो minimum 4GB होना चाहे ग्राफिक काड मिनिमूम आपके पास 500 बाना में नीड एंड दुस्तों प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपके बास Intel code to do का प्रोसेसर होना चाहिए स्पेस की बात कर 25GB के असपा स्पेस खाली होना चाहिए आपके PC या लैप्टॉप इस गेम को भी अगर आपको इंस्टॉल करना तो वही बोलने का क्या बात है पूत फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ एंड वेबसाइट कर लिंग आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो जल्दी जा कि इस गेम को स्टॉल कर लो वाल किस बढ़ते हमारे फोर्थ गेम के उपर निकल के आता है उसका नाम है GTA 5 पाया हट GTA 5 के फैन है प्लीस एक लाइक और एक शेर करके जरूर जाना तो यहां पर में GTA 5 के बारे में थ़ड़ा आपको एक्स्प्लेइन कर देना चाहता हूँ वैसे explain करने का जरुवत नहीं आप मेरे से जाधा जानते हो बट फिर भी मैं थोड़ा explain कर देना चाहता हूँ दोस्तों GD5 एक action adventure open world video game में जिससे double up and publish किया गया है rockstar games के दौरा इस game को release किया गया था दोस्तो 17 September 2013 को and basically इसमें आप single player भी खेल सकते हैं और multiplayer भी खेल सकते हैं यहां पर आपको दोनों options मिल जाते हैं and basically पुड़ा open world game है यहां पर आपको missions complete करने रहते हैं and after mission आप city में इधर विधर भटक फिटर रख सकते हैं सबसे रशी बात कि इस game का जो graphics है वो कताई OP graphics है मतलब आप इस गेम को लो-end PC में भी खेल सकते हो and अपने high-end PC में भी खेल सकते हो and basically इस game को जो system requirement है वो भी कुछ जादा निया तो basically यह game आपकी सभी platform के लिए उपलब दे आप इसे PlayStation 3 में खेल सकते हो 4 में खेल सकते हो, Xbox में खेल सकते हो in fact अपने PC में भी खेल सकते हो तो well guys, इस game को minimum system requirement है वो यहाँ पर में reveal कर देना चाहता हू RAM की बात करें तो 4GB होना चाहिए ग्राफिक काट्स की बात करें तो minimum 512 में नीड है and दूस्तों प्रोसेसर की बात करें इंटर कोट डियो में अराम से चल जाएगा space की बात करें तो भाईया 90GB की आसपा space खाली होना चाहिए इस game को install करने के लिए इस बढ़ते हैं हमारे 5th game की उपर जो मारा 5th game निकल के आता है उसका नाव है Max Pan 3 and अगर आपने Max Pan and Max Pan 2 नहीं खेला है तो भाईया पहले उन game को खेलो तब जाके Max Pan 3 में आओ Max Pan 3 की तो अब कुछ लोग बोलोगे भाई थोड़े ना 4GB वाला game है भाई तो 2GB में चलेगा तो भाईया अगर आप smoothly game को high graphics में खेलना चाहते हो तो Max Pan 3 आपके लिए ही पना है भाईया जी तो यहाँ पर Max Pan 3 आपका एक 3rd person shooting video game में जिसे डवलब किया गया हमारे चाहीते Rockstar Studio के द्वारा और इसे published भी किया गया Rockstar Game के द्वारा game को release किया गया तो May 15 2012 को and almost यह सभी platform के लिए उपलब दे PlayStation 3, Xbox आपके Windows के लिए and well कि इस game में आपको करना क्या रहता है यहाँ पर Mac missions को complete करना रहता है यहाँ open world का यहाँ पर आपको experience देखने को मिल जाता है मतलब इस game का जो graphics quality वो भी काफी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल जाता है so basically इस game की system requirement की बात कर लें तो guys इस game का minimum system requirement है वो यहाँ पर में रिविल कर देना चाहता हूं RAM की बात करे तो minimum 3GB होना चाहे ग्राफिक कार्स की बात करें तो यहाँ पर आपके पास 500 बारें भी ग्राफिक कार्ड होना चाहिए आपके PCI laptop पे और प्रोसेसर की बात करें तो Intel code 2 में अराम से चल जाएगा space की बात करें तो भाया minimum 30GB के आसपा space खर रखना इस game को install करने के लिए तो अगर आपको इस गेम को भी अगर आपको install करना है चाहिए पार्ट वन मैक्स पेंड वन या मैक्स पेंड टू या मैक्स पेंड थ्री इन तीनों को अगर आपको खेलना है तो कूद फान के सूपर मैं जैसे मेरे वेबसाइट पर जाओ अपनी गेम को install कर लो तो वाल गईस बढ़ते हैं हमारे 6 गेम के उपर जो मारा 6 गेम निकल के आता है उसका नाम है अगर आपनी ब्लैक ओप्स वन को नहीं कहला तो भाहिए आपको स्टोरी लिन समझ में नहीं आएगा तो इसलिए पहले खेलना तब जाके प्लेटी ब्लैक ओप्स दू को आप इंस्टाल करना तो यहां पर मैं कॉल डूडी ब्लैक ओप्स दू के बार में थोड़ा पता दे इस गेम को रिलीज किया गए रहे 12 No.2012 को एक मिशन स्टोरी लाइन टाइप का गेम है दोस्तों यहां पर आपको मिशन कंप्लीट करना रहता है और इस गेम की मोड की बात करतों यहां पर आपको दो मोड मिलते हैं एक सिंगल प्लेयर एक मिल्टी प्लेयर तो इस गेम में आपको पुड़ा ओपन वल्ड व्यू मिलता है आप ओपन वल्ड का यहां पर एक्स्पिरेंस का लुफ्ट उठा सकते हो गेम का जो मिनिममम सिस्टम रिक्वार्मेंट है वो यहां पर मैं रिविल खड़ देना चाहता हूं रैम की बात करतो आप इससे 2GB में भी खेल सकते ह आप अगर अच्छा एक्स्पिरेंस लेना चाहते है तो 4GB RAM मिनिममम आपकी PCI Laptop पे होना चाहिए रैम की बात कर तो मिनिमम फोर्ज भी होना चाहिए ग्राफिक कार्स की बात करतो मिनिमम पांस उबारा में नीड है और दूस्तों प्रसेसर की बात कर तो को तो मिनिमम आप 12GB के आप सपर स्पेस खाली होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए अगर आप इस गेम को इस गेम को इस्टाल करना चाहिए तो प्लीज मेरे वेबसाइट पूद फान के जाए और अपने गेम को इस बढ़ते हैं हमारे 7th गेम क्यों पर तो वालगेस हमारे 7th गेम निकल के सबलके आप को पूरा एकक्स पेक्स द करने को मिलता है मिशन स्थॉरीलैं मिशन यहाँ पर आपको देखने को मिलता है यहां पर कुमपीड करना जाता है ।ब्सृट वाट ही और लगती है कि इस मिता पैपalayं वोल्द व्यू का ऐक्सफेस द ने को मिल जाता है साथ साथ गेम को रिलीज किया गया था मार्च मार्च 2013 को गेम की बात करें तो यह सिंगल प्लेयर भी है और मैल्टी प्लेयर भी है गेम अलमुस्स सभी प्लाटफोर्म के लिए प्लेशेशन 3, Xbox, PS4 और आपके PC के लिए और सबसे बात यह दो ग्राफिक कॉलिटी है वो कता ही ओपी ग्राफिक कॉलिटी है गेम का जो मिनिमूम सिस्टम रिक्वार्मेंट है यहां पर मेरी बिल कर देना चाहता हूँ दोस्तो मिनिमूम आपके वाइस 3GB का RAM होना चाहिए प्रोसेसर की बात करें तो यहां पर आपका ड्रफिक आट्स की बात करें तो मिनिमूम 12GB के सबस्टी होना चाहिए इस गेम को खेलने के लिए तो इस गेम को भी अगर आपको इस्टॉल करना है अपने PCA लापटोप पर तो कूट फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ और अपने गेम को इस्टॉल कर लो अक्टूबर 25, 2013 को साधिसाथ गेम मोड की बात करते इसमें आपको सिंगल प्लेयर साधिसाथ मुल्टि प्लेयर भी मिल जाता है और अल्मोस्ट इस सभी प्लैटफॉर्म के लिए आपके उपलब दे आप इसे प्लेसेशन 3 में खेल सकते एक्स बोक्स में खेल सकते साधिसाथ अगर अच्छे एक्सप्रेंस के साथ इसे खेलना चाहते तो अगर इसे आप थुड़ा अच्छा एक्सप्रेंस स्मूदली खेलना चाहते तो मिनिमुम् आपकी पास 4Gb रैम होना चाहिए तो यहां पर जो रिकमंडेट सिस्टम रिक्वार्मेंट है वहां पर मैं रिवील क पेस की बात करें तो मिनिमुम् 15GB के असपास पेस खाली होना चाहिए आपकी PCA लापटॉप अगर आपको इस गेम को पी इंस्टॉल करना है अपने PCA लापटॉप पे तो फूद फान के मेरे वेबसाइट पर जाओ और वहां से आप इस गेम को इस गेम को स्टॉल कर सकते ह और मुस्ट यह सभी प्रैटफॉर्म के लिए अप इसे PlayStation 3, Xbox और आपकी PC के लिए भी खेल सकते हो साथी साथ इस गेम के बारे में थोड़ा मैं एकस्प्रेइन कर दें चाहता हूं दोस्तों एक स्टोरी लाइन मिशन गेम मिलता है यहां पर आपको मिशन कंप्लीट करना रह यहां पर में रिविल कर देना चाहता हूं सुबलकर इस गेम के लिए अगर आपको इंस्टॉल करना है तो बहाई कूद फान के जल्दी से मेरे वेफसाइट पर जाओ और इस गेम को इस बढ़ते हैं हमारे आखरी गेम के उपर जो हमारा नमबर टेंथ गेम को खेलने के लि जो हमारा 10 गेम है उसका नाम है नीट फोर स्पीड राइवल्स एक आपका रेसिंग गेम है जिसे डेवलप किया गया है गोस्ट गेम के दवारा एंड इसे फब्लिश किया गया इलेक्रोनिक आर्ट्स के दवारा बिसिकली इस गेम को रिलीस किया गया था तब 15 नॉमबर 2013 क बिसिकली यह आपके सभी प्लाटफॉर्म के लिए प्लेशेशन 4, Xbox और आपके PC के लिए साथी साथ में इस गेम के बारे में तो और बता देना चाहता हूं इस गेम में आपको टोटली रेसिंग करना रहता है यहाँ पर आपको missions complete करना रहता है और जैसी इस गेम का मैं बता और दस तो प्रोसेसर की बात करें तो इंटल को टुडियो में गेम अराम से चाल जाएगा स्पेस की बात करें तो मिनिममम 10 Gb के आसपास खाली होना चाहिए आपकी PC या लापटॉप है तो अगर इस गेम को भी आगर आपको खेलना है यह इन स्टॉल करना है तो बाई क्यों सा गेम अभी डाउलोड करने वाले हो तो आज की वीडियो बस इतना ही था आई होप दूस्तों कि यह वीडियो पसना है वीडियो पसना है वीडियो को लाइक करो शेर को और सब्सक्राइब करो और अपने फ्रेंड्स के शार्ट शेर करो जो जिनके पास 4GB RAM वाला PC है और वो गेमस खेल नहीं पा रहे हैं भाई उनको बताव कि भाई तुम यह गेमस खेल सकते हो तब तक को लाइबम मैं मिलताओ एक और वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखना और पटिवारा ख्याल रखना साथी से अपने गर्फ्रेंट हरा था टतब तक लिए जैहिन आजे बाल